हाई दोस्तों वेलकम टू इंफोमेशन ड्री उमीद करता हूँ आप लोग सब बहुत अच्छे होंगे वीडियो को स्टार्ट करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है अगर आपने इस चैनल को अभी तक नहीं सब्सक्राइब किया तो प्रीज सब्सक्राइब कर लीजे और बैल आइकन को भी प्रेस कर लीजेगा पालेडियो के डिखें़ हैं सब्सक्राइब की खालेब नियुक्तिख के करbewें कि तौप जैसी सब्सक्राइब चाहिंगे आपको यहाँ पर notification का ये link दिखेगा आप इस पर click करेंगे तो आपको ये PDF open हो जाएगी जिसमें लिखा होगा कि कौन कौन सी post निकली है तो post जो निकली है वो हमारी postman, mail card और multitasking staff की post निकली है ठीक है अब देख लेते हैं इनकी क्या salary रहने वाली है तो जो postman और mail card की वो लेवल 3 की salary होगी और multitasking की level 1 की salary होगी ये level 3 वाली 21,700 सी 6900 होगी और level 1 वाली 18,256,900 ठीक है ये इसका salary bracket होगा आप देख लेते हैं कि इसमें vacancies कितनी निकली है तो vacancies जो है postman की total हम salary अलग-अलग division की according है तो हम total post बताएंगे वो है 1029 total post है ठीक है ये postman की है जो mail card की है वो है 15 post और जो multitasking staff की है वो है 32 तो ये number of vacancies बता जल गई ठीक है आप देख लेते हैं कि भाई फॉर्म की fees कितनी है ये और भी इसमें details है इस PDF में कि क्या क्या अगर disability है तो वो कौन-कौन सी आप eligible है तो ये सारी इसमें information दी हुई है ये detailing में मैं नहीं बता रहा हूँ मैं overview दे रहा हूँ तो आपको अगर detail चाहिए तो आप ये PDF से सारा पढ़ लिजेगा मैं इस PDF का डारेक्ट लिंक भी डाल दूंगा description में ठीक है तो eligibility criteria जैसे की है अपना इंडिया का citizen होना चाहिए या नेपाल का भूटान का या फ्यूजी हो जो इंडिया में रह रहा हो यह सब होते हैं एज लिमिट हमारी जो है और मेल गार्ड के लिए 18 से 27 साल रहेगी और जो multitasking staff है उसके लिए रहेगी 18 से 25 साल ठीक है यह यह अन्रिजर्वड के लिए होती है एज लिमिट बाकि जो रिजर्वेशन होगा वाइस पर दी नॉम्स होता ही है SCST के लिए फाइव येर्स का रिलक्सेशन होगा ठीक है यह बहुत सब के लिए सहीम है बाकि इसमें यह भी है अगर central government का employee है तो उसकी क्या up to 45 years of age eligible है और MTS के लिए 40 years तक तो यह भी है आप इसमें सारी आपको details मिल जाएंगी PDF में और education qualification क्या है हमारी postman और mail card के लिए plus 2 होनी चाहिए plus आपको Marathi language और Konkani language या तो Marathi या Konkani Marathi language अपनी Maharashtra के लिए चलेगी और Konkani जो होती है अपनी Goa के लिए ठीक है तो यह आपको 10 तक पढ़ी होनी चाहिए तो वही लोग eligible होंगे और computer की knowledge होनी चाहिए ठीक है जो post mail card और postman के लिए ठीक है अब देख लेते हैं अलिजिबिलिटी हमें पता चल गी है अब हम देख लेते हैं exam pattern क्या रहने वाला exam pattern जो है अपना online test होगा paper 1, paper 2 और 3 parts में होगा तो paper 1 अपना computer based multi choice questions होगे computer based test होगे जो paper 2 होगा उसमें descriptive questions भी होगे और mcq भी होगे paper 1 असमें सिर्फ mcq होगे कितने marks का paper होने वाला है paper 1 100 का होगा paper 260 का और skill test 40 का paper 1 में 100 questions आएंगे paper 2 में 30 questions multi choice questions होगे और 2 questions descriptive होगे जो 15 15 marks है और यह 40 marks का skill test होगा पूरा जो duration होगे हमारा पहला test जो होगा और 90 minute का होगा दूसरा 45 minutes और तीसरा 20 minute का ठीक है paper English Hindi और local language में होगा और minimum qualifying marks as per the norms undergraduate के लिए 40 under unreserved के लिए sorry unreserved के लिए 40% SCST के लिए 33% OBC 37 तो ऐसे ही होगा ठीक है और जो syllabus की details है वो यहां पर पूरी mention करी हुई है तो आप यहां पर देख सकते हैं कि किस section से कितने questions आएंगे जैसे general awareness से 30 questions आएंगे basic arithmetic से 40 questions आएंगे और reasoning से 30 questions आएंगे तो आप यहां पर सारा syllabus की details मिल जाएंगे paper wise तो आप उसके according अपनी PR कर लिजेगा अब हम देख लेते हैं कि form कहां भरा जाएगा कौन से site पर भरा जाएगा तो इस PDF में वो site pension है मैंने वो site को open किया हुआ है तो direct में इसका link भी description में डाल दूँगा कि कहां पर registration होगी कहां पर form भरा जाएगा तो यहां पर यह लिखा है कि 12 तारिक से registration स्टार्ट हो गई है 12 October से और जो last date है वो है इसकी 10 November ठीक है यह चीज़े याद रखना आपको 10 November से पहले ही form भर लेना है admit card कब आएगा वो अभी तक date announced नहीं हुई है test कब होगा वो भी announced नहीं हुए date इसके अलावा आपको कोई भी help ची होगी तो आप इस call इस पे number पर call कर सकते हैं और email भी खर सकते हैं ठीक है plus अब आपको registration कैसे करनी है मैं detail में नहीं बता रहा है मैं आपको बता रहूं कि यहाँ पर आप जैसे new user है आपने registration नहीं करी तो आप यहाँ पर सीधा new user पर click करेंगे और यहाँ पर आपको सारी information मिल जाएगी कैसे कैसे क्या form फिल करना है आपको जैसे mobile पर OTP आएगा email ID होनी चाहिए आपके पास scan signature होना चाहिए आपकी photograph होनी चाहिए यह size होना चाहिए इन चीजों का category certificate होना चाहिए educational documents होने चाहिए graduation के 10 plus 2 के 10th के तो यह सारी information यहाँ पर मिल जाएगी आपको ठीक है और जब उसके बाद क्या करना है आपको यहाँ पर यह center भी मिल जाएगे center code यह आप जब भर होगे तब पता चलेगा और यहाँ पर दुबारा से fees भी mention कि कितनी fees है ठीक है अब आपको क्या करना है I have read all the information ठीक है और आप क्या करना है एक मिल यहाँ पर continue पर यह है continue का निशान इस continue पर click करना है link पर जैसे आप continue पर click करेंगे यह आपके दूसरा portal आजाएगा जहाँ पर आपको details फिल करनी है जैसे कि आपका नाम क्या है क्या gender है तो यह सब details आपको फिल करनी है और registration करनी है ठीक है I hope यह वीडियो अच्छी लगी होगी और उमीद करता हूँ कि आपको आपके लिए भी useful होगी यह वीडियो और please like करें इस वीडियो को channel को subscribe करें thank you thank you so much